Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो OneCoin से वैलेट रिचार्ज होता है वेबसाइट में रिद्धि सिद्धि एम डॉट कॉम में, उसमें किस तरीके से हम अकाउंट बनाते हैं और इस अकाउंट से हम कैश किस तरीके से, उसको कैश में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि OneCoin से कैश आप कैसे ले सकते हैं। तो देखिए, अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम इस वेबसाइट में अकाउंट बनाएंगे और जो हमारा वन में वैलेट रिचार्ज होगा, वन के साथ आईएनआर में वैलेट रिचार्ज होगा, उसको हम विड्रॉल कर सकते हैं, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आप जो यहाँ पर अकाउंट बनाएंगे और वैलेट रिचार्ज करेंगे, ये सेम फैसिलिटी आप अपने किसी, किसी नॉन पर्सन को, किसी फैमिली मेम्बर्स को दे सकते हैं और उसके बदले में जो मनी है उसको ले सकते हैं। तो ये एक प्रोसेस है जिसमें आप यहाँ से कैश भी विड्रॉ कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि इसमें अकाउंट कैसे बनाएंगे। तो वेबसाइट आपके सामने है। सबसे पहले आपको जाना है my account पर। जैसे ही आप my account पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरा फॉर्म जो है वो खुल जाएगा। यहाँ पर रजिस्टर करने का एक ऑप्शन आएगा, ये आप देख सकते हैं। जैसे आपने यहाँ पर देख रहे हैं दो हज़ार रुपये से वैलेट को टॉपअप करना है, तो आप अगर किसी, किसी फ्रेंड के लिए शॉपिंग कर सकते हैं जो OneCoin का मेंबर नहीं है, आप वहाँ पर अपने फोर्टी परसेंट जो पॉइंट टू थ्री वन है उसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको आठ सौ रुपये जो है मिल जाएंगे। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर करने के लिए हमें यहाँ पर डालना होगा ईमेल एड्रेस। तो मैं अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर डाल देता हूँ। ईमेल एड्रेस डालने के बाद मैं रजिस्टर पर क्लिक करूँगा तो हमारे ईमेल पर एक मेल जाएगा जहाँ से हमें पासवर्ड रीसेट करने के लिए, पासवर्ड डालने के लिए कंफर्मेशन आएगा। तो मैं चलिए प्रोसेस करता हूँ और आगे फिर बात करता हूँ। तो जब आप ईमेल डालकर साइन अप करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप साठ परसेंट पेमेंट कर सकते हैं फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के थ्रू, और बाकी फोर्टी परसेंट आप इस आईडी पर, ये बहादुर एट सेवन सिक्स करके जो यूज़र आईडी है, इस पर आप ट्रांसफ़र करेंगे। तो देखिए, जब यहाँ से सारी चीज़ें आप अब चेक कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो अपने अकाउंट की डिटेल चेक कर सकते हैं, वैलेट चेक कर सकते हैं, वो मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। डैशबोर्ड में आपको सारा रिकॉर्ड दिखेगा। इसके बाद जो आपने ऑर्डर किया है वो यहाँ ऑर्डर में देख पाएंगे, और जो डाउनलोड आपने किए हैं वो डाउनलोड में दिखेगा, एड्रेस यहाँ पर मिलेगा, अकाउंट डिटेल यहाँ पर मिलेंगी, वैलेट मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको वैलेट दिखाता हूँ क्योंकि हम यहाँ पर वैलेट रिचार्ज की ही बात कर रहे हैं। तो वैलेट ओपन हो रहा है, साइड में मैं अकाउंट डिटेल भी ओपन कर देता हूँ ताकि ज़्यादा टाइम ना लगे। तो यहाँ पर देखिए वैलेट मैनेजमेंट यहाँ पर आएगा और अकाउंट डिटेल यहाँ पर आएगी। इसके साथ साथ मैं और एड्रेस भी आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप एड्रेस भी डालेंगे जहाँ पर आपको अपने प्रोडक्ट की डिलीवरी लेनी है। इसके बाद आप जो डाउनलोड में भी जाकर कुछ चीज़ें कर सकते हैं वो हम देखेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ अकाउंट डिटेल। तो देखिए, जैसे ही मैंने यहाँ पर अभी साइन अप किया है, मुझे दस रुपये का साइन अप बोनस मिला है, यानी कि यहाँ पर मुझे रजिस्टर करने के लिए दस रुपये का बैलेंस मिला है। और यहाँ पर हम सेंड मनी कर सकते हैं। इस टाइप ये जो वैलेट है इसका क्या यूज़ है वो भी मैं अभी बताऊंगा। फ़िलहाल आप ये देखिए रजिस्ट्रेशन क्रेडिट हुआ है दस रुपये का अमाउंट, और ये डेट भी यहाँ पर आ गई नवंबर नाइनटीन दो हज़ार बाईस, इक्कीस बजकर तिरपन ये टाइम है। अब हम अकाउंट डिटेल देखते हैं, यानी जैसे ही आपका वैलेट रिचार्ज होगा, जैसे आप बारह सौ रुपये यहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे और वन कॉइन ट्रांसफ़र करेंगे, उसके बाद आपका जो हंड्रेड परसेंट वन कॉइन का पेमेंट और आईएनआर का पेमेंट हंड्रेड परसेंट ऐड होकर यहाँ पर आपको आईएनआर में रिफ्लेक्ट करेगा, जिससे आप शॉपिंग कर पाएंगे। अकाउंट की डिटेल आप इस तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पर ये रहा आपका अकाउंट डिटेल, यहाँ पर आपका नाम रहेगा, ईमेल एड्रेस रहेगा, नीचे आप पासवर्ड चाहे तो चेंज कर सकते हैं, अगर आप चेंज नहीं करना चाहते तो उसको एज it is छोड़ सकते हैं। इससे आप अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। अब हम एड्रेस की बात करते हैं तो देखिए एड्रेस में दो चीज़ें रहती हैं, पहला तो बिलिंग एड्रेस, दूसरा शिपिंग एड्रेस। तो बिलिंग एड्रेस वो होता है जहाँ पर आपको बिलिंग करनी है, और शिपिंग एड्रेस यानी कि जहाँ पर आपको अपना प्रोडक्ट देना है। तो यहाँ पर हम सभी ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो बिलिंग एड्रेस आप एज it is छोड़ सकते हैं, शिपिंग एड्रेस आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो मैं देखिए शिपिंग एड्रेस ओपन करके दिखाता हूँ। शिपिंग एड्रेस में आपका नाम रहेगा और एड्रेस की सारी डिटेल जहाँ पर आपको प्रोडक्ट की डिलीवरी लेनी है वो यहाँ पर फिल करनी है। जैसे आपका नाम, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आप अपना कंपनी नेम डाल सकते हैं, कंट्री डालेंगे, register street number, town, city, ये सब डालकर इसको सेव पर क्लिक कर देंगे और आपकी सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो देखिए मैं फटाफट यहाँ पर अपना एड्रेस डालकर सेव करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपना एड्रेस डालकर सेव कर दिया है, जो कि मैं आराम से नीचे देख सकता हूँ। यहाँ पर मेरे प्रोडक्ट की डिलीवरी होगी। अभी मैं आपको डाउनलोड दिखाता हूँ कि डाउनलोड में किस तरीके से चीज़ें मैनेज होती हैं। तो ये रहा डाउनलोड। ये डाउनलोड में बेसिकली वो चीज़ें आएंगी जहाँ से हम जो जो प्रोडक्ट ऑर्डर कर रहे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर पेमेंट करूँगा और पेमेंट मैं अलग से करूँगा, तो मैं इन पर क्योंकि यहाँ पर तो पेमेंट रिफ्लेक्ट नहीं होगा, आपको वैलेट में डायरेक्ट दिखाई देगा। तो मैं अभी आपको प्रोडक्ट सेलेक्ट कर देता हूँ, फिर प्रोडक्ट किस तरीके से सेलेक्ट करने हैं ये मैं बता देता हूँ, फिर मैं पेमेंट करूँगा, उसके बाद मैं वेट करूँगा कि कितनी देर में मेरा अकाउंट अपडेट होता है, अपडेट वैलेट में एड्रेस ऐड होता है, मतलब वैलेट में मनी ऐड होता है, और उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर मैं प्रोडक्ट ब्राउज़ कर रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पर कुछ पैंट परचेज़ करनी है, तो मैं जाता हूँ यहाँ पर कॉटन जीन्स, और यहाँ पर मुझे चाहिए ब्लैक कलर में। तो इस तरीके से आप यहाँ पर चीज़ें चेक कर सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट है मैं इसको ओपन करता हूँ, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देखता हूँ।
यहाँ पर आपको साइज़ मिल जाएंगे 28, 30, 32, 34 करके आप इसको बाय कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर 28 का एक पीस ऑर्डर करना है, मैं इसको ऐड टू कार्ट करता हूँ। अभी मुझे इसका एक पीस और ऑर्डर करना है, वो मैं यहाँ पर 34 साइज़ का, और इसको भी मैं ऐड टू कार्ट करता हूँ। अगर आपको अपने कार्ट में क्या प्रोडक्ट अवेलेबल है वो चेक करना है तो आप व्यू कार्ट करेंगे और वहाँ से कोई प्रोडक्ट अगर हटाना है तो वो किस तरीके से हटाएंगे वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरी कॉटन जीन्स एक 28 साइज़ की है, एक 34 साइज़ की है। तो मैं इसको यहाँ से रिमूव अगर करना चाहूँ तो इसको रिमूव कर सकता हूँ। देखिए ये मैंने एक प्रोडक्ट यहाँ से रिमूव कर दिया, अब मेरा एक ही प्रोडक्ट सेलेक्ट है और मुझे इसके लिए नौ सौ अस्सी रुपये पे करने हैं। अभी अगर मुझे दोबारा से फिर प्रोडक्ट सर्च करना है तो मैं फिर जाऊंगा शॉप पर, मेंस पर और यहाँ पर पैंट्स पर, और यहाँ पर मैं जाऊंगा जीन्स और कॉटन जीन्स में आप दोनों कुछ भी चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ जीन्स पहले, फिर कॉटन जीन्स हम देखेंगे। तो यहाँ पर जीन्स में आपको ये अलग-अलग साइज़ देखने को मिल रहे हैं। तो जो भी प्रोडक्ट आपको यहाँ से अच्छा लगता है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। करने के बाद ओपन करके सारी चीज़ें देख सकते हैं। दोबारा से आपको जाना है तो फिर आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर लेडीज़ के गारमेंट्स भी हैं जो कि आप अपकमिंग है, जल्दी आएंगे। तो अब हमें ये देखना है कि हमने कौन से प्रोडक्ट सेलेक्ट किए हैं। मैंने दो प्रोडक्ट यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं जिनको मैं यहाँ पर जिनका पेमेंट करूँगा। और तो उसके लिए हम यहाँ पर कार्ट पर जाएंगे, जो राइट साइड में ये कॉर्नर है, ये कार्ट है। यहाँ पर देखिए दो लिखा हुआ आ रहा है कि मैंने दो प्रोडक्ट सेलेक्ट किए हैं। मैं इसको प्रोसेस करता हूँ। ये आप इस तरीके से डिटेल भी चेक कर सकते हैं। डिटेल चेक करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, दो ऑप्शन रहते हैं यहाँ पर, व्यू कार्ट और चेकआउट। तो चूंकि हमें चेकआउट करना है, इसको ख़रीदना है, तो मैं चेकआउट पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पर चेकआउट करूँगा उसके बाद मेरे सामने बिलिंग एड्रेस और बाकी जो डिटेल हैं वो आएंगी। तो यहाँ पर बिलिंग एड्रेस में मुझे अपना नाम, देखिए बिलिंग एड्रेस होता है जो पर्सन जिसके नाम से बिलिंग हो रही है, यानी कि पेमेंट कौन कर रहा है, उसकी डिटेल यहाँ पर आपको डालनी पड़ेगी। और इधर आप जो है अपने ऑर्डर रहेंगे, ऑर्डर की डिटेल है। और ये दो हज़ार सेवेंटी नाइन रुपीज़ का ऑर्डर है। तो हम चलिए जल्दी जल्दी से मैं अपना बिलिंग एड्रेस डाल देता हूँ और इसको प्लेस ऑर्डर करता हूँ। तो जैसे ही हम यहाँ पर प्रोसीड टू चेकआउट करेंगे, हमारे पास ऑप्शन आएगा पेमेंट करने के लिए। चूँकि हमारे वैलेट में भी बैलेंस ऐड नहीं हुआ है तो हमें वेट करना पड़ेगा और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं बाकी का प्रोसेस समझाने के लिए, क्योंकि आ, ऐसे अगर हम पेमेंट करेंगे तो हम ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। जो वन कॉइन के मेंबर नहीं है वो डायरेक्टली यहाँ पर प्रोसीड टू चेकआउट कर सकते हैं और पेटीएम के थ्रू या फिर किसी भी दूसरे मेथड से पेमेंट करके अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। लेकिन हम वन इकोसिस्टम के मेंबर हैं तो हम वन से पेमेंट यहाँ पर करेंगे तो हमारा पेमेंट जब रिफ्लेक्ट हो जाएगा उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अभी इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं क्योंकि वीडियो की लेंथ काफ़ी लंबी हो जाएगी और आप इतनी लंबी वीडियो भी देखना पसंद नहीं करते। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाकी इन्फॉर्मेशन के साथ।